इस वीडियो में हम लोग class 7 English का chapter 7 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है japan the land of the rising sun. Japan उगते हुए सूरज का देश। ठीक है, जापान है ना पूरब में पड़ता है, जिसके कारण क्या वहीं पर सूरज सबसे पहले उगता है। तो आपसे पूछे उगते हुए सूरज का देश किसको कहते हैं, तो जापान हो जाएगा। तो चलिए पढ़ते हैं। Japan, popularly called the land of the rising sun, is known for its beautiful landscape. Landscape means होता है क्या, प्राकृतिक सुंदरता। ठीक है, हर जगह हरियाली है, पेड़ पौधे हैं, झील झरना तालाब ये सब है। जापान जिसे प्रसिद्ध रूप से उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है, is known for its beautiful landscape, अपने सुंदर प्राकृतिक सुंदरता के लिए जाना जाता है। ठीक है ना, प्राकृतिक सुंदरता के लिए। The snow clad high mountains add to its beauty, बर्फ से ढके ऊंचे ऊंचे पहाड़ इसकी सुंदरता को बढ़ाते हैं। So do the beautiful lakes and streams that shine like bright silver. तो क्या बोला जा रहा है, so do the beautiful lakes and streams. Lakes यानी क्या, झील, स्ट्रीम्स यानी झरने। इसी तरह सुंदर झील और झरने करते हैं, यानी वो भी क्या है, जापान की सुंदरता को बढ़ाते हैं। ठीक है ना, किसकी तरह, बर्फ से ढके ऊंचे पहाड़ की तरह। अ, तो इसी तरह सुंदर झील और झरने करते हैं जो आ, चमकीला सिल्वर की तरह चमकते हैं। तो उनका जो पानी है ना, जब सूरज का प्रकाश पड़ता है ना, तो बहुत ज़्यादा चमकते हैं, सिल्वर रंग के। The lovely gardens with their beautiful flowers and lovely fruits enchant the visitors. Enchant means होता है मन मोहना, विजिटर्स मीन्स क्या, आगंतुक, जो मिलने आए हैं, घूमने आए हैं। ठीक है, तो क्या बोला जरा, अपने सुंदर फूलों और प्यारे फलों वाले प्यारे बगीचे आगंतुकों का मन मोह लेते हैं। The geographical condition of Japan is such that we do not find houses like ours. तो बोला जरा, जापान की भौगोलिक स्थिति ऐसी है कि हम सभी, we do not find houses like ours, हम सभी अपने जैसे घरों को नहीं पाते हैं। अगर आप घूमने जाइएगा तो देखिएगा कि हम सब जैसे घर बनाते हैं ना, उस तरह से उनका घर नहीं होता है। The Japanese do not build houses of bricks और स्टोन्स। जापानीज यानी जापान के लोग, जापान के लोग क्या ये ईंटों और पत्थरों से अप-, घर नहीं बनाते हैं। जापान के लोग ईंटों और पत्थरों से अपना घर नहीं बनाते हैं। दे बिल्ड वुडन हाउसेस, वे सभी लकड़ी के घर बनाते हैं। ठीक है, लकड़ी के घर। With walls made of strong thick paper, जिसके दीवार मजबूत मोटे कागज से, ठीक है ना, बने होते हैं।
मजबूत मो-, और मोटे कागज़ से। They use 3 और 4 स्क्वायर पीसेस ऑफ ग्लास। वे सभी शीशे के 3 या 4 वर्गाकार भाग का इस्तेमाल करते हैं। विच सर्व फॉर विंडोज, जो खिड़की की तरह काम करता है, ठीक है ना। तो खिड़की में क्या इस्तेमाल करते हैं, ग्लास का बनाते हैं, ठीक है। 3 या 4 वर्गाकार भाग ले लेते हैं और खिड़की बना देते हैं। हाउ स्ट्रेंज, कितना अजीब है। तो ये तो बहुत अजीब है, हम सब जैसा घर बनाते हैं वो सब वो बनाते ही नहीं है। With regards to cooking, the Japanese do not burn fires in their rooms. खाना पकाने के संबंध में बात किया जाए तो, तो खाना पकाने के संबंध में जापान के लोग अपने कमरे में, अपने कमरों में आग नहीं जलाते हैं। They use stoves for cooking. आग नहीं जलाते मतलब लकड़ी पे खाना नहीं बनाते हैं क्योंकि बहुत धुआँ होता है ना, इसीलिए। They use stoves for cooking. वे सभी खाना पकाने के लिए स्टोव का इस्तेमाल करते हैं। So it is hard to see smoke in a Japanese house. इसीलिए, इसलिए जापानीज घर में, इसलिए जापानीज घर में धुआँ देखना मुश्किल है, आपको धुआँ मुश्किल से दिखाई पड़ेगा। The Japanese are fond of eating rice and fish. Japan के लोग चावल और मछली खाने के शौकीन होते हैं। They are also very fond of tea. वे सभी चाय के भी शौकीन होते हैं, समझे, वे सभी चाय के भी बहुत शौकीन होते हैं। But their tea has neither milk nor sugar in it. लेकिन उनके चाय में ना दूध होता है और ना ही चीनी होता है, यानी जो होता है ना ग्रीन टी, वो सब पीते होंगे। The Japanese are very fond of riding in a carriage which is light and small and drawn by a man. तो बोला जा रहा है जापान के लोग एक वाहन, ठीक है ना, एक वाहन की सवारी करने के बहुत शौकीन होते हैं, जो क्या होता है, हल्का होता है और छोटा होता है और एक आदमी के द्वारा चलाया जाता है। It is called a rickshaw. इसे रिक्शा कहते हैं, rickshaw. Similarly they are very fond of carrying in their hand, in their hands fans, fans made of straw. ठीक है, स्ट्रॉ मीन्स होता है पुआल। तो, तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, सिमिलरली इसी तरह वे सभी, अब वे सभी they are fond of carrying, they are they are very fond of carrying in their hands. तो बोला जा रहा है कि इसी तरह वे सभी अपने हाथों में, ठीक है ना, अपने हाथों में पंखा ढोने के बहुत शौकीन होते हैं। और जहाँ जाते हैं तो पंखा लिए हुए रहते हैं, ठीक है ना, पंखा।
आगे बोला जा रहा है विच मेड ऑफ स्ट्रॉ, जो पुआल का बना होता, पुआल का। The Japanese are very particular about cleanliness, japan के लोग साफ सफाई के, है ना, साफ सफाई के बारे में बहुत सतर्क होते हैं, साफ सफाई के बारे में उनको बहुत नॉलेज है। No one goes into a house with the shoes on, कोई भी घर में नहीं जाता, ठीक है, जूतों को पहनकर। This way they prevent dust of the streets, ठीक है, इस प्रकार से वे सभी, आ, गली का धूल को रोकते हैं, ठीक है ना, गली के धूल को रोकते हैं from getting into the house, घर में जाने से, ठीक है। जब जूता पहन के घर में जाएँगे तो फिर गंदगी चला जाएगा ना, तो वो सब जूता पहन के, चप्पल पहन के, वो जो भी है वो घर में नहीं जाते हैं, तो गंदगी बाहर ही रह जाता है। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि इस प्रकार से वे सभी, आ, घर में जाने से, आ, गली के धूल को रोकते हैं। There are two important festivals, दो महत्वपूर्ण पर्व हैं, ठीक है, जापान में। वन फॉर द गर्ल्स, एक लड़कियों के लिए, अनदर फॉर द बॉयज, दूसरे लड़कों के लिए। एक फेस्टिवल लड़की के लिए, दूसरा लड़कों के लिए। The feast of dolls which is celebrated on the third March is a holiday for girls, for girls बोला जा रहा है। फीस्ट ऑफ डॉल्स ये फेस्टिवल का नाम है, ठीक है। फीस्ट ऑफ डॉल्स, फीस्ट विशेष होता है भोज होता है, ठीक है ना, पार्टी उर्टी मनाता है ना भोज, और डॉल्स मतलब तो गुड़िया होता है, तो फिर उनका फेस्टिवल का नाम है, तो गुड़ियों का भोज नहीं होगा बट, ठीक है ना, तो फीस्ट ऑफ डॉल्स उनका फेस्टिवल का नाम है। तो बोला जा रहा है फीस्ट ऑफ डॉल्स जो थर्ड मार्च, तीन मार्च को मनाया जाता है, ठीक है, एक छुट्टी का दिन होता है लड़कियों के लिए। ऑन दिस डे, इस दिन को even the poorest girl has some doll to play with, इस दिन को सबसे गरीब लड़की को भी खेलने के लिए कुछ, आ, गुड़िया होती है, ठीक है नहीं, मतलब गुड़िया वो, आ, कितनों गरीब रहते हैं तो खरीदते हैं या फिर कोई दे देते होंगे। तो ये इतना फेमस है ना कि एकदम सबसे गरीब, इतने सबसे गरीब लड़की को भी उस दिन खेलने के लिए कुछ डॉल्स होते हैं, कुछ गुड़िया होती है। They rejoice lot on this occasion, वे सभी इस अवसर पर खूब मजे करते हैं, खूब। कौन? गर्ल्स। सिमिलरली, इसी तरह the feast of the carp, ठीक है, कार्प एक मछली का नाम है, तो similarly the feast of the carp which falls in May is the day when every boy in japan flies a kite which looks like a fish, ठीक है। तो बोला जा रहा है इसी तरह, ठीक है, जिस प्रकार से लड़कियों का एक फेस्टिवल था तो बिल्कुल उसी तरह, इसी तरह सिमिलरली, आ, फीस्ट ऑफ कार्प, ठीक है, जो मई में आता है, तो एक दिन होता है जब जापान में प्रत्येक लड़के एक पतंग उड़ाते हैं जो एक मछली की तरह दिखता है। ठीक है ना, पतंग किसकी तरह दिखता है? एक मछली की तरह दिखता है। कौन सा मछली की तरह? कार्प मछली की तरह, carp. The carp is a very strong and brave fish. Carp एक बहुत मजबूत और बहादुर मछली होती है। Every boy in Japan hopes to grow up as brave and strong as the carp. तो बोला जा रहा है जापान में प्रत्येक लड़के, ठीक है ना, बड़े हो, बड़े होकर कार्प मछली की तरह बहादुर और मजबूत बनने की आशा करते हैं। तो जापान में जितने बच्चे हैं ना, जितने बच्चे नहीं, जितने लड़के हैं, वो सोचते हैं कि कार्प मछली की तरह है ना, तो हम बहादुर है ना, ब्रेव, स्ट्रांग, मजबूत बनेंगे, ठीक है ना, बड़े होकर। आगे है New Year's Day is also greatly celebrated in Japan. ठीक है, नव वर्ष भी जापान में बहुत, ठीक है ना, खुशी से मनाया जाता है, बहुत ज़्यादा धूमधाम से मनाया जाता है। ऑन दिस डे, इस दिन को they visit their friends and take presents with them. तो बोला जा रहा है ऑन दिस डे, इस दिन को वे सभी अपने दोस्तों के घर जाते हैं या फिर अपने दोस्तों से मिलते हैं और अपने साथ में, ठीक है, उपहार भी लेते हैं और ले जाते हैं। एट नाइट, रात को, they light their houses and streets. तो बोला जा रहा है कि रात में वे सभी अपने घरों और गलियों को सजाते हैं। सजाते नहीं मतलब लाइट मतलब प्रकाशित करते हैं, ठीक ना, प्रकाशित यानी बॉल यानी लाइट प्रकाशित कर रहे हैं। With paper lanterns of different colours and rejoice greatly. तो कैसे प्रकाशित करते हैं? आप कागज के, ठीक है ना, विभिन्न रंगों के, डिफरेंट कलर्स, विभिन्न रंगों के, ठीक है, कागज के बने लालटेन से। तो कागज के लालटेन बनाते हैं, ये गांव में भी बनता है। ऐसे ऐसे आप फ्रेम तैयार कर लेते हैं, ठीक है ना, फ्रेम तैयार कर लेते हैं और फिर ऊपर या फिर किनारे जितना है ना वो कागज़ से ढक देते हैं और बीच में दिया हुआ जला देते हैं। क-, आ, इंडिया में तो ऐसे ही होता है, बिहार में। और वो तो क्या करते हैं, कागज़ के, विभिन्न रंगों के कागज़ के लालटेन बनाते हैं और वे सभी अपने घरों और गलियों को प्रकाशित करते हैं रात में। एंड रिजॉइस ग्रेटली, और बहुत ज़्यादा आनंद मनाते हैं, खुशी मनाते हैं। Children in Japan are very clean and neatly dressed. ठीक है, जापान, अ, में बच्चे बहुत साफ सुथरे हैं, ठीक है, are very clean and neatly dressed, बहुत साफ सुथरे कपड़े पहने हुए रहते हैं।
They never spit in the room, वे कभी कमरे में थूकते नहीं हैं। They always knock before they enter, ठीक है, वे अंदर आने से पहले, ठीक है ना, हमेशा ठकठकाते हैं, ठीक है ना, नॉक नॉक, ये नहीं कि किसी के घर में या किसी के कमरे में घुस गया, घुसने से पहले नॉक करते हैं, ठकठकाते हैं। दे ऑलवेज वेलकम गेस्ट्स, वे हमेशा, ठीक है ना, गेस्ट का स्वागत करते हैं। And are always polite to them, और उन सभी के प्रति हमेशा विनम्र रहते हैं, गुस्सा नहीं करते हैं। They are very soft spoken, वे सभी, है ना, प्यार से बात करते हैं। As they never shout और स्पीक अलाउड, क्योंकि वे सभी कभी चिल्लाते या जोर से नहीं बोलते हैं, चिल्ला के नहीं बोलते हैं। It is very rare to find a Japanese rudely at anyone, ठीक है, तो क्या बोला जा रहा है, इट इज़ वेरी रेयर, यह बहुत दुर्लभ है, ठीक है, एक जापान के व्यक्ति को किसी पर, ठीक है ना, रुखाई से बात करते हुए। ये सब ये ढूंढना बहुत मुश्किल है कि एक जापानीज है, जापान का आदमी है, किसी को, किसी पर क्या गुस्सा कर रहा है, रुखाई से बात कर रहा है। और रिमार्केबल क्वालिटी, ठीक है ना, और remarkable quality of the Japanese is that they do not cry if they fall down और हर्ट देमसेल्व्स। तो क्या बोला जरा, जापान के लोगों की, जापान के लोगों की एक असाधारण क्या गुण है, ठीक है, ठीक है, जापान के लोगों के एक असाधारण गुण है कि वे सभी रोते नहीं हैं अगर गिर जाते हैं या खुद को नुकसान पहुंचा लेते हैं, समझे, खुद को घायल कर लेते हैं तो वे सब रोते नहीं हैं, गिर गए हैं आ, या खुद को नुकसान पहुंचा ले, जैसे सेब काट रहे हैं तो थोड़ा सा कट गया, इस तरह से, तो सब रोते नहीं हैं। This is because of their cultural training, ठीक है, to bear pain with a smiling face. तो क्या बोला जा रहा है, this is this is because of, यह उनके, उनके कल्चरल ट्रेनिंग की वजह से हो, हो पाया, ठीक है। कल्चरल ट्रेनिंग मतलब सांस्कृतिक प्रशिक्षण, ठीक है, सांस्कृतिक प्रशिक्षण। To bear pain with a smiling face, मुस्कुराते चेहरे के साथ दर्द सहन करने का उनका सांस्कृतिक प्रशिक्षण के कारण ऐसा हुआ है। तो वह गिरते हैं तो रोते नहीं हैं। तो उनको हमेशा से सिखाया गया, समझे कि गिर जाओ तो रो नहीं, मुस्कुराते चेहरे, चेहरे के साथ ठीक दर्द को सहो। This helps them grow up into polite and brave men and women. तो क्या बोला जा रहा है, दिस हेल्प्स देम, यह उन सभी की मदद करता है विनम्र और बहादुर आदमी और औरत, है ना, बड़े होकर बनने में। जब वो बड़े होते हैं चिल्ड्रन, बच्चे, तो वो विनम्र बनते हैं और बहादुर बनते हैं। तो ये जो ट्रेनिंग है, ये जो प्रशिक्षण है ना, सांस्कृतिक प्रशिक्षण, ये उनको बचपन से मिल रहा है।
आगे देखिए, Shintoism is the chief religion of the Japanese. Shintoism Japan का प्रमुख क्या है? प्रमुख पर्व है। क्या बोले? रिलीजन धर्म होता है, रिलीजन मीन्स होता है धर्म। तो शिंटोइज्म जापान के लोगों का एक प्रमुख धर्म है। अब ये शिंटोइज्म क्या होता है? तो देखिए शिंटोइज्म क्या होता है ना, आ, पूर्वजों, ठीक है ना, पूर्वजों की पूजा की जाती है इसमें, पूर्वजों की। It teaches the people of Japan to love beautiful things and to honour the dead. तो देखिए शिंटोइज्म क्या करता है, ये जो धर्म है उनका, जापान के लोगों का, तो यह it teaches the people of Japan, यह जापान के लोगों को सिखाता है। क्या सिखाता है? टू लव ब्यूटीफुल थिंग्स, सुंदर चीज़ों से प्यार करना, ठीक है ना, सुंदर चीज़ों से प्यार करना, and to honour the dead, और मृत व्यक्तियों को सम्मानित करना सिखाता है। क्योंकि जो हम सबको मिला है तो वो पूर्वजों का ही देन है, तो इसलिए उनको, उनके जाने के बाद भी उनका है ना पूजा किया जाता है। ये शिंटोइज्म है। This is the reason they make beautiful things of wood paper. तो बोला जा रहा है कि दिस इज द रीजन, यही कारण है कि वे सभी, आ, लकड़ी कागज से सुंदर चीज़ें बनाते हैं, ठीक है, यही कारण है क्योंकि उन सभी को सुंदर चीज़ों का से ना प्यार करना सिखाया जाता है, केयर करना सिखाया जाता है, ठीक है, उनका एक धर्म ही है, धर्म में ही ये सिखाया जाता है कि प्राकृतिक जो चीज़ें हैं, प्राकृतिक चीज़, उसका सम्मान करना है और जो, जो पूर्वज है उनका भी सम्मान करना है। तो अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते हैं, चमड़ा से भी बनाते हैं, कॉटन सूती के से भी बनाते हैं, सिल्क रेशम से भी बनाते हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें। Their lovely goods are exported to other countries. उनके, उन, उनकी प्यारी वस्तुएँ, ठीक है, उनकी प्यारी वस्तुएँ दूसरे देशों में क्या भेजी जाती है, समझे, निर्यात की जाती है। एक्सपोर्ट में क्या होता है, दूसरे देशों से, अपने देश से दूसरे देश में भेजना। गुड्स मतलब क्या होता है, सामान होता है। गुड में से अच्छा एस लगा दिए तो सामान हो गया। आगे है the Japanese have always been regarded as clever and hard working people. Hard working people मतलब परिश्रमी व्यक्ति। तो बोला जरा जापान के लोगों को हमेशा से चतुर और कठिन परिश्रमी लोग माना जाता है, हमेशा से। दे नेवर सिट आइडल, वे कभी बेकार नहीं बैठते हैं, समझे, वो आलसी की तरह कभी भी बेकार नहीं बैठते हैं। The most remarkable thing about them is their patriotism. Patriotism कहते हैं क्या, देशभक्ति को। तो क्या बोला जरा, उन सभी के बारे में सबसे असाधारण चीज है उनकी देशभक्ति, ठीक है ना, उनकी देशभक्ति।
They love their country, वे सभी अपने देश से प्यार करते हैं। And are ever ready to die for her, और उसके लिए कभी भी आ, मरने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है, जान निछावर करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। और ये वर्ड मीनिंग आप याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास बुक है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके याद कर लें। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching. इसके अगले वीडियो में इसका क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे।